रविवार को असम राइफल के जवान महाशय उरांव ने 24 वर्ष 11 माह 2 दिन मणिपुर में देश की सेवा देने के बाद Bishunpur पहुंचे, जहां पर ग्रामीणों के द्वारा उनका भव्य स्वागत किया गया। इस दौरान ग्रामीणों ने भारत माता की जय, वंदे मातरम का नारा लगाया। इसके पूर्व सेना के जवान ने Bishunpur में स्थित भगवान बिरसा मुंडा प्रति टाना भगत कार्तिक उरांव की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस दौरान बड़ी संख्या में ग्रामीण ढोल नगाड़ा व मांदर लिए उनके स्वागत के लिए Bishunpur चौक पहुंचे थे, जहां से उन्हें स्वागत करते हुए उनके पैतृक गांव जेहन गुटवा पहुंचे, जहां पर उन्होंने गांव में स्थापित महादनिया में माथा टेका, जिसके बाद ग्रामीणों ने पारंपरिक रीति रिवाज के अनुसार उनका स्वागत करते हुए उनके घर पहुंचाया। इस मौके पर असम राइफल के जवान महाशय उरांव ने बताया कि उन्होंने कभी कल्पना नहीं की थी कि रिटायरमेंट के बाद उनका ग्रामीणों के द्वारा इतना भव्य स्वागत किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मैंने 24 वर्षों तक लगातार देश की सेवा किया। मेरा ज्वाइनिंग सिपाही से हुआ था और मुझे प्रमोशन होकर हवलदार के पोस्ट से रिटायरमेंट मिला। आज मैं अपने घर पहुंचा हूं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। साथ ही उन्होंने गांव के युवाओं को सेना में बहाल होकर देश की सेवा करे, अपने देश की रक्षा करने में अपना योगदान दे। इस मौके पर हेलता मुखिया सुशील मुंडा, एक्स आर्मी किशन मुंडा, हरि उरांव, बिगल उरांव, भूषण लोहरा, भीम बड़ाई, मनी उरांव, छोटेलाल उरांव, ललित उरांव सहित भारी संख्या में ग्रामीण उपस्थित थे।
लोग का स्वागत देख के मेरे को बहुत ही खुशी हो रही है और जो आप लोग सपोर्ट कर रहे हो, मैं कभी नहीं सोचा था कि इतना आप लोग सपोर्ट करेंगे, इसलिए मैं तहे दिल से आप लोग को शुक्रिया अदा करता हूँ।
आपकी पोस्टिंग कहाँ थी और कितने वर्ष बाद आप गांव पहुंचे?
मेरा पोस्टिंग 1997 29 नवंबर को मैं दीपाटोली 44 GR से मैं बहाली हुआ। उसके बाद मैं first Assam rifle training centre and school Dimapur, जो असम में पड़ता है, वहाँ ट्रेनिंग 9 महीना का किया। उसके बाद वहाँ से मैं कसम खा के मणिपुर गया।
तो अभी गांव आए पहुंचे हैं, कैसा लगा आपको गांव में आके, पहली बार पहुंचे हैं?
देखिए, आप लोग सपोर्ट कर रहे हो तो मेरे को बहुत ही खुशी लग रही है।
देख,
ऐसे बात तो नहीं है, मैं कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसे होता है। कभी यूट्यूब वगैरह में मैं देखा था, लेकिन ऐसे नहीं देखा था। चलो, आप लोग की सपोर्ट के दुआ से मेरे को अच्छा लग रहा है।
क्या नाम है आपका?
मेरे को हवलदार महाशय राम।
इतने दिन आप देश सेवा करके घर लौटे, अभी क्या जनरेशन आने वाला पीढ़ी को क्या मैसेज देना चाहते हैं?
नहीं, मैं अभी 24 साल 11 महीना 2 दिन ड्यूटी करके मैं वापस घर आया हूँ। मैं तो यही शिक्षा देना चाहता हूँ कि वो लोग भी कहीं ऐसे ही मतलब ना घूमें, सही काम करें, नौकरी करें, जॉब करें और देश की सेवा करें, या कोई सिविल नौकरी भी होने से भी काफ़ी है, ऐसे अनऑथराइज ना घूमें।
और देश की सेवा करें। चलिए।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।